क्या आपकी भी यही हालत होती है? हाँ, पढ़ते पढ़ते सो जाते हो, नींद आती है, पढ़ा नहीं जाता, पढ़ने में मन नहीं लगता, सर मैं बहुत पढ़ता हूँ एफिशिएंसी नहीं आती है, मेरा अच्छा स्कोर नहीं होता। क्या आपके संग भी यही सारी चीज़ें होती हैं कि मैं थोड़ी देर पढ़ता हूँ मैं बोर हो जाता हूँ? ठीक है, हम पढ़ने की कोशिश करते हैं, बहुत एफर्ट देते हैं, लेकिन सर दिमाग जो है वो आपका फ्रीज हो जाता है, हम और नहीं पढ़ पाते हैं, बहुत एफर्ट देते हैं लेकिन नहीं पढ़ पाते हैं। तो क्या आपके संग ये सारी चीज़ें होती हैं? तो बेटा अगर आपके साथ ये सारी चीज़ें होती हैं ना, तो ये वीडियो आप ही के लिए है, ठीक है। और आप या आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं जो इन सारी प्रॉब्लम्स के साथ आपका, जिन्हें भी ये सारी प्रॉब्लम होती हैं, तो बेटा उन फ्रेंड्स को भी ये वीडियो शेयर करना। और वीडियो को अगर आपको ये चीज़ें सही लगती हैं, फॉलो करके देखना, अगर आपके लिए यूजफुल होती हैं तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना। और चैनल पे पहली बार आए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करना, ऐसे ही और इंफॉर्मेटिव वीडियोस और भी कंटेंट आपको मिलेगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, मैं आपको कुछ एक हैबिट्स बताने की कोशिश करता हूं। हम यहाँ पे सिक्स हैबिट्स की बात करेंगे, जिन हैबिट्स को या जिन चीजों को अगर आप फॉलो करते हो तो आपको मैक्सिमम आउटपुट मिलेगा, आपकी जो एफिशिएंसी है वो गेन हो जाएगी। पहली हैबिट क्या होती है, सारे बच्चे पढ़ने पे बहुत ज्यादा ध्यान देते हैं, सारे बच्चे नोट्स मेकिंग पे बहुत ज्यादा ध्यान देते हैं, ठीक है। आप जाते हो क्लास में दो घंटा तीन घंटा आप पढ़ते हो, आप एक प्रॉपर नोट्स बनाते हो, लेकिन आप वहां पे मिस्टेक क्या करते हो? आप मिस्टेक करते हो कि बेटा आप नोट्स तो बनाते हो, आप पढ़ते तो हो, लेकिन क्या आप रिवीजन करते हो? बेटा अगर आप रिवाइज करते हो तो मैं आपको कुछ चीजें बताता हूं। अगर आप रिवाइज करते हो, आप दो घंटे की जो क्लास है, मान लो आपकी क्लास एक टू आवर्स की क्लास है, आप टू आवर्स की क्लास को रिवाइज करोगे तो मैक्सिमम आपको फिफ्टीन से ट्वेंटी मिनट्स लगेगा एक क्लास रिवाइज करने के लिए। रिवीजन का मैंने एक प्रॉपर मेथड भी आपको बताया है, वो रिवीजन का प्रॉपर मेथड जो है, वो रिवीजन का प्रॉपर मेथड मैंने आपको आई बटन में मैंने आपको वीडियो भी दे दिया है, वीडियो का लिंक दे दिया आई बटन में, वहां से वो रिवीजन का प्रॉपर मेथड का जो वीडियो है वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। अब देखो यहां पे चीजें समझना, अगर आप रिवाइज करते हो, मान लो आपने दो घंटे की क्लास एक बार में रिवाइज कर ली और वो रिवाइज कर ली तो पंद्रह बीस मिनट में वो क्लास आपकी रिवाइज हो गई। अगर वो क्लास आपने रिवीजन पैटर्न जो मैंने बताया है उससे अगर आपने रिवाइज नहीं करी तो बेटा आप एक हार्ड वर्किंग स्टूडेंट बन जाओगे। हार्ड वर्किंग स्टूडेंट कैसे बन जाओगे? आपने जो ये टॉपिक दो घंटे में पढ़ा आप भूल जाओगे, है ना, एक हफ्ते में भूल जाओगे। फिर जब दोबारा इस टॉपिक की जरूरत पड़ेगी फिर आप क्या है, फिर वो दो घंटे स्पेंड करोगे, फिर आप दो घंटे लगाओगे इसे पढ़ने में, ठीक है। फिर भी अगर आप रिवाइज नहीं करोगे तो अगली बार फिर से आपको दो घंटे लगाने पड़ेंगे। तो बेटा उस चीज से बेटर क्या है, उस चीज से बेटर है कि आप सेम चीज को पंद्रह बीस मिनट में रिवाइज करो। रिवीजन का जो पैटर्न मैं आपको बता रखा है वन सेवन ट्वेंटी एट वाला, रिवाइज करो। अगर आप रिवाइज करते हो तो आपको मैक्सिमम रिटेंशन रहेगा, आपका बहुत सारा टाइम जो बार बार पढ़ने में वेस्ट होता वो आपका टाइम एक बार में ही खत्म हो जाएगा, मतलब आपको दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी। तो ये आपकी एफिशिएंसी को बढ़ाएगा, आपके पास एक्स्ट्रा टाइम होगा, बाकी लोग जो चीजों को चार चार बार पढ़ रहे हैं। तो बेटा याद रखना कि आपका पहला सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो सारे स्टूडेंट्स को फॉलो करना चाहिए कि जितना फोकस आपका पढ़ाई पे, नोट्स मेकिंग पे होना चाहिए, उतना ही फोकस आपका रिवीजन पर होना चाहिए। अब अगर मैं दूसरी यहाँ पे हैबिट देखूँ जो सभी स्टूडेंट्स को फॉलो करनी चाहिए, वो होता है प्रॉपर स्लीप लेना। अगर आप प्रॉपर स्लीप नहीं लेते हो तो क्या होता है कि जब आपका ब्रेन को, आपके दिमाग को रिलैक्स नहीं मिलेगा, तो बेटा जब आपके दिमाग को रिलैक्स ही नहीं मिलेगा तो वो काम कैसे करेगा। तो यहाँ पे हमें ये चीज समझ में आनी चाहिए ना कि हमारा ब्रेन जो है वो हमारे बॉडी का एक पार्ट है। हमारे बॉडी का एक पार्ट है मतलब क्या है कि हमें ब्रेन को रिलैक्स देना जरूरी है, है ना, उसे आराम देना जरूरी है। तो अगर आप प्रॉपर स्लीप नहीं लेते हो तो बेटा आप चिड़चिड़े से हो जाते हो, आप चिड़चिड़ाने लगते हो, आपका चीजों में मन नहीं लगता, आप टाइम से उठना बैठना जो होता है वो आपका अफेक्ट हो जाता है, आपकी डाइट जो है वो अफेक्ट हो जाती है, बहुत सारे और भी चीजें खराब हो जाती हैं। अगर आप एक प्रॉपर स्लीप लेते हो, प्रॉपर टाइम से सोते हो, प्रॉपर टाइम से जगते हो सुबह, है ना, तो क्या होता है आपके ब्रेन को, आपकी बॉडी को रिलैक्स मिलता है। और जब आपकी ब्रेन बॉडी को रिलैक्स मिलता है तो जनरली आपने देखा होगा जब भी हम सो के उठते हैं तो हम बहुत ज्यादा फ्रेश फील करते हैं, और जितना हम फ्रेश फील करेंगे उतनी ही हमारी एफिशिएंसी जो होगी वो ज्यादा आएगी, तो हम ज्यादा एफिशिएंटली उतना काम कर पाएँगे। तो जो चीजें हमें समझने में बहुत ज्यादा टाइम लग रहा था वो चीजें हम इजीली समझ पाएँगे। तो ये दूसरी हैबिट जो है वो याद रखना, प्रॉपर स्लीप जरूरी है। एग्जाम के टाइम पे आप जनरली 6 घंटे 7 घंटे की स्लीप ले सकते हो। स्टूडेंट लाइफ में 6 घंटे सफिशिएंट होते हैं, 7 घंटे तक आप जा सकते हो। लेकिन अब बोलोगे एग्जाम आ रहे हैं तो बेटा एग्जाम टाइम पे आप 4 आवर्स की स्लीप तक चले जाओ, 4 घंटे तक की स्लीप तक चले जाओ। लेकिन ये जो 4 घंटे वाली स्लीप है ना, ये 10 दिन 15 दिन 20 दिन से ज्यादा ये शेड्यूल फॉलो मत करना, नहीं तो आपकी हेल्थ के लिए, आपकी बॉडी के लिए ये सेफ नहीं होगा। ठीक है, तो दूसरी हैबिट जो है वो हमें प्रॉपर स्लीप लेने की जरूरत है, हम प्रॉपर स्लीप को फॉलो करेंगे। अब देखो तीसरी चीज और यहाँ पे समझना जो इंपॉर्टेंट होता है, हमारी बॉडी का 70% पानी होता है। हमारी बॉडी में 70% जो होता है वो क्या होता है, वाटर होता है। तो जितना वाटर हम कंज्यूम करते हैं वो वाटर बहुत सारे फंक्शंस में आपका हेल्प करता है। पहली चीज, वाटर आपकी बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन करता है। अगर आपकी बॉडी में वाटर की कमी होगी तो क्या होगा, आपकी बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन नहीं होगा। टेम्परेचर मेंटेन नहीं होगा तो उसकी वजह से आपको बहुत सारे इश्यूज हो सकते हैं। दूसरी चीज, वाटर की वजह से, पानी की वजह से आप फ्रेश फील करते हो। आप जब भी आपको हल्की सी नींद आए आप एक सिप ऑफ वाटर ले लो, है ना, आप एक ग्लास में लो, एक घूंटा पानी पी लो। जैसे ही आप एक घूंट पानी पीते हो आपका दिमाग थोड़ा सा फ्रेश फील करता है, थोड़ा सा आपकी जो नींद होती है वो भाग जाती है। ये चीज करके देखना, ये चीजें आपका टेस्टेड हैं, ऐसा नहीं है कॉपी पेस्टेड चीजें हैं कि कहीं से आपने देखा कॉपी पेस्ट कर लिया, है ना। ये आपकी टेस्टेड चीज है कि आपको नींद आए आप उठ के एक गिलास पानी पी लो, आप ज़्यादा फ्रेश फील करोगे। लोग कॉफ़ी भी ट्राई करते हैं, कॉफ़ी भी ले सकते हो, कॉफ़ी में कैफीन होता है ना, तो कैफीन भी आप ले सकते हो, लेकिन आप उससे बेटर है कि आप पानी के सिप लेते रहो, पानी के सिप ले लो, उससे आप ज़्यादा फ्रेश फील करोगे, ज़्यादा सही रहेगा वो आपकी बॉडी के लिए। तो 70% पानी है और जितना आप पानी ज़्यादा पियोगे उतना आपकी बॉडी से टॉक्सिक्स जो होंगे वो आपका रिलीज हो जाएंगे, है ना। आपकी बॉडी में टॉक्सिक्स नहीं होंगे तो आप ज़्यादा हेल्दी रहोगे, और जितना हेल्दी रहोगे उतना ब्रेन आपका अच्छे तरीके से काम करेगा, और जितना अच्छे तरीके से ब्रेन काम करेगा उतनी ही ज़्यादा एफिशिएंसी आप दोगे, उतना ही ज़्यादा एफिशिएंटली आप पढ़ पाओगे, उतने ही ज़्यादा अच्छा आउटपुट जो है वो आप दे पाओगे। तो नॉर्मली आपको पता होगा कि एक ह्यूमन बॉडी के लिए हम नॉर्मल ए डे में अगर हम कोई फिजिकल वर्कआउट नहीं करते हैं तो हमें 2 लीटर से 3 लीटर के करीब पानी पीना चाहिए। अगर हम फिजिकल वर्कआउट करते हैं तो हमें 3 से 4 लीटर पानी कंज्यूम करना चाहिए पूरे दिन में। तो जब भी आपको याद आए ना, याद आए आप एक गिलास पानी पी लिया करो। जब भी आपको याद आए तुरंत आपने क्या किया, एक गिलास पानी पी लिया, आपकी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगा। और जितना आप हेल्दी रहोगे उतना ही ज़्यादा आपकी एफिशिएंसी होगी। चौथी मैं चीज़ यहाँ पे बात करूं तो चौथी चीज़ जो ज़रूरी होती है वो होता है आपका एक्सरसाइज। जनरली बोलते हैं कि आप 10 से 15 मिनट, 20 मिनट तक की एक्सरसाइज कर सकते हैं। मैं एक्सरसाइज में भी आपको रिकमेंड करूंगा कि आप रनिंग करिए, है ना। रनिंग से फायदा क्या होता है? रनिंग से आपका पहली चीज, रनिंग आपका एक फुल बॉडी एक्सरसाइज होती है। स्विमिंग या रनिंग आपका फुल बॉडी एक्सरसाइज होती है। रनिंग से क्या होता है, जब आप रनिंग कर रहे हैं आपके पैरों का मूवमेंट हो रहा है, आपका गट हेल्थ इंप्रूव हो रहा है, है ना। जब आपका गट हेल्थ इंप्रूव होता है तो आपके गट हेल्थ से आपके मूड्स जो होते हैं वो अच्छे होते हैं, है ना। गट हेल्थ आपका अच्छा होगा, आपका जो टेस्टोस्टेरोन लेवल है वो बूस्ट होगा, मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा, तो आपका डाइजेशन जो है वो अच्छा होगा। आपका डाइजेशन अच्छा होगा, आपके मूड अच्छे रहेंगे। आपका मूड अच्छा रहेगा तो आपको पढ़ने में मन लगेगा, है ना। आप ज़्यादा एफिशिएंटली, ज़्यादा मन से पढ़ पाओगे, और जितना आप मन से पढ़ोगे उतना ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स दोगे। आप पढ़ रहे हो, 4 घंटे बैठे हुए हो, आपका मन नहीं लग रहा है तो आप आउटपुट नहीं दे पाओगे बच्चा। तो ये ज़रूरी है कि आपका मूड अच्छा होना चाहिए, आप अच्छा सेफ और आप जो है वो अच्छा फील करेंगे तब आप ज़्यादा अच्छा पढ़ पाएंगे। तो पहली चीज़ आपका गट हेल्थ इंप्रूव होता है। गट हेल्थ से आपकी मैंने बताया मेटाबॉलिज्म, डाइजेशन और ये सारी चीज़ें आपका इंप्रूव होती हैं। दूसरी चीज़ रनिंग से क्या होता है, रनिंग जब हम ब्रीद करते हैं तो ब्रीद करते हैं तो हमारे मसल्स जो हैं ब्रेन के वो यूज होते हैं। ब्रेन के मसल यूज होंगे तो ब्रेन में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, ब्रेन में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा। फ्रेश अगर आप नेचर में रनिंग करते हो तो फ्रेश एयर कंज्यूम करोगे, फ्रेश एयर जाएगी, ब्रेन में ऑक्सीजन लेवल बढ़ेगा, ब्रेन में ऑक्सीजन लेवल बढ़ेगा तो ब्रेन की वर्किंग बढ़ेगी, है ना। एक्सरसाइज का एक बेसिक रूल होता है बेटा, एक्सरसाइज से हम क्या करने की कोशिश करते हैं, हमारे किसी भी बॉडी पार्ट में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाते हैं, और जहां ब्लड सर्कुलेशन आपका बढ़ता है इंप्रूव होता है ब्लड सर्कुलेशन, वो हेल्दी बॉडी पार्ट होता है। तो यहाँ पे रनिंग जो है वो आपका ब्रेन के लिए भी आपका हेल्पफुल रहेगा, वो आपके फुल बॉडी के लिए हेल्पफुल रहेगा। हार्ट बीट भी आपका अच्छा होता है इससे, है ना। तो रनिंग भी आपको 15 से 20 मिनट की आपकी नॉर्मल रनिंग आपको करना जरूरी है, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेगा। ज़्यादा नहीं, 10-15 मिनट आप कर सकते हो। चौथी हैबिट जो आपके लिए ज़रूरी है वो है कि बेटा हम जब ज़्यादा पढ़ लेते हैं ना तो हम मोनोटोनस फील करते हैं। अब देखो यहाँ पे आप एक चीज़ ये समझना, ये जो सारी चीज़ें हैं, हमारी जो पढ़ाई है, हमारा जो करियर है, वो करियर जो है वो आपका करियर जो है हमारा, वो करियर हमारा पार्ट ऑफ लाइफ है। ऐसा नहीं है कि वही पढ़ाई ही हमारी जिंदगी है, बिना पढ़े हम कुछ नहीं कर सकते, ऐसा नहीं है। तो वो भी आपकी पार्ट ऑफ लाइफ है। बाकी हम पढ़ते क्यों हैं? ताकि हमारे अच्छे जॉब्स लगें, हम एक अच्छे पोजीशन पे पहुंचे, अच्छे पोजीशन के बाद हम एक अच्छा लाइफस्टाइल जो है वो स्पेंड करें, है ना। तो हमें वो चीज़ भी याद रखनी चाहिए कि हमें ऐसा नहीं है, आप अपने आप को रिवार्ड करना शुरू कर दो, है ना। आप देखो यहाँ पे ज़रूरी है कि आप कुछ अच्छा खाओ, है ना। अच्छा खाओगे तो आपका मूड अच्छा होगा, आपका पढ़ने में मन लगेगा। आप अपने दोस्तों के साथ घूमो, बैठो, आप दोस्तों के साथ जाओ, मूवी देखने जाओ आप, है ना। आप मन करे आपको अगर डांस से रिलैक्स मिलता है तो आप डांस करो, आपको म्यूजिक से रिलैक्स मिलता है तो आप गाने सुनो, है ना। आपको जो एक्टिविटी करनी है वो आप करो, जो एक्टिविटी भी आपको फ्री फील करवाती है, जो एक्टिविटी आपको रिलैक्स देती है, वो एक्टिविटी आप यहाँ पर करो। वो एक्टिविटी आपको और पढ़ने के लिए मोटिवेट करेगी। आप दिन भर 6 घंटे पढ़ते हो, बीच में कोई एक्टिविटी नहीं करते, बेटा आप बोर हो जाओगे। एक दिन, दो दिन, तीन दिन पढ़ पाओगे, उसके बाद आप बोर हो जाओगे। बोर हो जाओगे तो आप नहीं पढ़ोगे, आपका दिमाग नहीं लगेगा पढ़ाई में, फ्रस्ट्रेट हो जाओगे। तो हमें फ्रस्ट्रेट नहीं होना, हमें लॉन्ग टर्म प्लानिंग करना है। भले ही हम थोड़ा सा कम पढ़ेंगे, लेकिन हम प्रॉपर रिवीजन करेंगे, अपने आप को एंटरटेन करेंगे, ताकि हम सेफ एक अच्छा मूड में रहें, एक अच्छी चीजें हम फील करें, ताकि हम और एफिशिएंटली पढ़ पाएं, है ना। हाँ, ये चीज मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं कि यहाँ पे आप जो पढ़ो, है ना, ये जो चीजें आप करो, इसे एज अ रिवार्ड बेसिस पे रखो। छोटे छोटे से टारगेट बनाओ कि अगर मैंने आज जो है वो आपका 2 घंटे में, 3 घंटे में अगर मैंने ये वाला टॉपिक फिनिश कर लिया, तो ये टॉपिक फिनिश करने के बाद मैं कुछ अच्छा फूड खाऊंगा, है ना, कुछ आपका हेल्दी फूड जो है या कुछ आपका टेस्टी फूड जो है वो मैं कंज्यूम करूंगा। या फिर आपने बना लिया कि आज मैंने पूरे दिन में, है ना, अगर मैंने ये टारगेट अचीव कर लिया, मतलब ये चैप्टर मैंने कंप्लीट कर लिया या जो भी टारगेट आपने बनाया है, तो मैं शाम को अपने फ्रेंड्स के साथ घूमने जाऊंगा, है ना, शाम को जाऊंगा मैं फ्रेंड्स के साथ घूमूंगा, बातें बातें करूंगा, जो फ्रेंड्स में सारी चीजें आपके होती हैं वो मौज मस्ती मैं करूंगा। तो ये आप रिवार्ड बेसिस पे बनाओगे तो इससे आप मोटिवेटेड रहोगे, आपको रहेगा कि हाँ भाई ये चीज़ मुझे ख़त्म करनी है, जैसे ही मैं ये चीज़ ख़त्म करूंगा तो मैं अपने आप को रिवार्ड दूंगा। इनमें से कोई भी चीज़ या जो भी आपको फ्री फील करवाती है वो मैं आपको रिवार्ड दूंगा, तो उससे आप एक मोटिवेटेड फील करते हो, उससे आपका मूड भी जो है वो अच्छा होगा, आप ज़्यादा मोटिवेटेड रहोगे, ज़्यादा अच्छा आउटपुट दोगे और आपका दिमाग को रिलैक्स भी मिलेगा। क्योंकि अल्टीमेटली क्या होगा कि जब आपने वो टारगेट खत्म किया, आप फ्री फील करोगे, आप एंजॉय करोगे, तो आपका दिमाग अगले टारगेट्स के लिए या अगली चीज़ों के लिए प्रिपेयर्ड होगा, रिलैक्स होकर वो चीज़ें कर पाएगा। या देखो एक चीज़ मैं आपको और बताता हूँ, यहाँ पे म्यूज़िक एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है बेटा। साइंटिफिकली ये प्रूवन है, बहुत सारे स्टडीज़ भी हैं, या आपने देखा होगा कि म्यूज़िक एक ऐसी चीज़ है जो नेचुरली आपके ब्रेन मसल्स को रिलैक्स करता है। तो आपको म्यूज़िक सुनना चाहिए, जो भी आपका टेस्ट हो, जो भी म्यूज़िक आप सुनना पसंद करते हो, बट जब आप म्यूज़िक सुनते हैं तो उसके वाइब्रेशन से आपके दिमाग को आराम मिलता है, है ना। इसी वजह से आप स्पिरिचुअलिज्म में देखोगे, है ना, आप रिलीजन्स में देखोगे तो भक्ति सूफी मूवमेंट हुए थे, या आपके इससे पहले भजन वगैरह होते थे, वो सारी चीज़ें होती थी। उनके द्वारा क्या होता था, वो सारी चीज़ें यही होती थी कि आपके दिमाग को आराम, रिलैक्स दिया जाए। तो म्यूज़िक को भी आप यूज़ कर सकते हो ब्रेन को रिलैक्स करने के लिए, बहुत यूजफुल रहेगा। आपने आधा घंटा या आपने 45 मिनट 50 मिनट आपने पढ़ा, उसके बाद आपने 5 10 15 मिनट क्या किया, आपने म्यूज़िक सुना, कोई अच्छे गाने सुन लिए, एक दो गाने सुन लिए, तो वो आपके माइंड को रिफ्रेश करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी कर सकते हो। और last but not the least, क्या आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आपका गोल है। मतलब आप सारी एक्टिविटी करो, आप सारी चीज़ें करो, लेकिन आपका एक प्रॉपर गोल होना चाहिए, आपका एक प्रॉपर प्लानिंग होनी चाहिए कि मुझे इस पूरे वीक में क्या चीज़ अचीव करनी है, इस पूरे वीक में कौन से सब्जेक्ट के कौन से टॉपिक्स को मुझे ख़त्म करना है, इस पूरे मंथ में कौन से सब्जेक्ट के कितने टॉपिक्स कितने चैप्टर मुझे ख़त्म करने हैं। वो चीज़ आपका प्रॉपर गोल होना चाहिए। बेटा एक बंदा जिसका कोई गोल नहीं होता ना, वो कहीं पहुंचता भी नहीं है, क्योंकि जब तक आपके गोल्स नहीं होते, आपकी प्लानिंग अच्छी नहीं होती, आपको नहीं पता कि आपको एक्चुअल में क्या करना है, तो क्या होगा, आप कहीं नहीं पहुंचोगे। तो आपके प्रॉपर गोल्स होने चाहिए, है ना। अच्छा, मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि हर बार आप गोल बनाओगे तो हर बार गोल आपके अचीव ही हो जाएंगे, है ना। आपके कई बार जो है वो गोल अचीव नहीं होंगे, आपके कई बार टारगेट से आप दूर घूमते रहोगे, है ना। लेकिन जब ये चीज़ें आप बार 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 करते रहोगे, बार बार आप प्रैक्टिस करते रहोगे, बार बार आप चीज़ों के लिए एफर्ट देते रहोगे, तो आपके गोल के ज़्यादा से ज़्यादा क्लोज आने की जो प्रोबेबिलिटी है, जो चांसेस हैं, वो ज़्यादा रहेंगे। और यही चांसेस जब आपके ज़्यादा रहते हैं तो वो आपको ज़्यादा अच्छा आउटपुट देते हैं। कोई भी पर्सन ये नहीं बोल सकता कि 100% आप अचीव ही कर लोगे, लेकिन हाँ, आप ज़्यादा एफर्ट देते हो, आपकी प्रैक्टिस अच्छी होती है, तो आपके अचीवमेंट के चांसेस या प्रोबेबिलिटी जो होती है वो ज़्यादा होती है। हाँ, जब आप गोल अचीवमेंट के लिए जाओगे, जब आप गोल अचीवमेंट के लिए जाओगे तो कई बार क्या होता है, बहुत सारे इश्यूज भी आते हैं, है ना। लेकिन आपका फोकस आपके गोल पर रहना चाहिए, आपका फोकस आपके गोल पर ही रहेगा। लेकिन कई बार देखो इश्यूज आएंगे तो आप अपने गोल से भटक भी जाओगे, भटक जाओगे, आपको ऐसा लगेगा क्या ये गोल अचीव होगा या नहीं होगा, एक बहुत बुरी कंडीशंस भी आएगी। लेकिन उन कंडीशंस में भी जब आप वर्क करते रहोगे तो आप क्या देखोगे कि आप जो है वो ग्रो कर जाओगे। और उन बुरी कंडीशंस में जो बंदा यहाँ पे ऐसी कंडीशंस में आपका छोड़ देता है चीज़ों को, वो आपका कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो पाता, वो आपका अपने गोल्स को अचीव नहीं कर पाता। ठीक है, तो ये जो मैंने आपको छह चीज़ें बताई, पहला प्रॉपर रिवीजन, दूसरा प्रॉपर स्लीप, तीसरा जो है प्रॉपर वाटर इंटेक, चौथा जो है वो आपका फिजिकल फिटनेस या फिजिकली आपका एक्सरसाइज करो या रनिंग करो, पांचवा जो है वो आपका एंटरटेनमेंट जो ज़रूरी है, और छठा आपका एक गोल होना ज़रूरी है। इन सारी चीज़ों को आप प्रॉपरली चैनलाइज करके यूज़ करोगे तो मैं अश्योर करता हूं कि आपको हंड्रेड परसेंट आपको बेनिफिट होगा इन सारी चीज़ों से। ठीक है, तो चलो आप ये ट्राई करके देखना, ट्राई करने के बाद कमेंट में ज़रूर बताना कि क्या ये चीज़ें आपके लिए यूज़फुल रही, क्या इन सारी चीज़ों से आपको फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ। ठीक है, तो बेटा आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। चलो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।